साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Corel Draw में कोई भी poster kaise तैयार करें। Corel Draw में अगर आप कोई poster तैयार करना चाहते हैं तो किस तरह से करें, तो इसके लिए आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। जैसे अभी आप देखेंगे तो हमने यहाँ पे Corel Draw open कर रखा है। Corel Draw का जो हमने वर्जन ओपन कर रखा है वो ग्राफिक्स 12 है। तो Corel Draw का वर्जन हमने 12 ओपन कर रखा है। अब यहाँ पे हमें सबसे पहला काम क्या करना है, लेआउट टैब में चले जाना है। लेआउट टैब में जाने के बाद यहाँ पे हमें पेज सेटअप पे जाना है। पेज सेटअप पे जाके हम पेज की सेटिंग कर सकते हैं कि पेज की साइज क्या हो, मार्जिन क्या हो और पेज का लेआउट क्या हो और पेज का ओरिएंटेशन क्या हो। तो ये सारी सेटिंग हम यहाँ से कर सकेंगे। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले जब पेज सेटअप का बॉक्स आया तो यहाँ पे आप जो बैनर या poster बनाना चाहते हैं वो लैंडस्केप में चाहते हैं या पोर्ट्रेट में चाहते हैं, तो ये सेट कर लें। उसके बाद आप पेज की साइज क्या चाहते हैं, यहां से आप साइज देख लें। अगर इसमें से कोई साइज चाहिए तो ठीक है, नहीं तो आप अपने हिसाब से साइज सेट करना चाहते हैं तो ये है विड्थ और ये है हाइट। तो विड्थ कितने इंच में करना है वो आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, या विड्थ को फिट में करना है, पिक्सल में करना है, यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई हैं। तो जैसे हमें फिट में करना है तो फिट कर ले यहाँ पे। तो अब विड्थ कितने फिट की हो वो आप यहाँ पे टाइप कर दें। मान लीजिए कि आपको सिक्स, सिक्स फिट जो है, छह फिट आपको चाहिए चौड़ा पेज और तीन फीट, तीन फीट आपको चाहिए ऊंचा पेज। ऊंचाई जो हो वो तीन फीट और चौड़ाई जो हो वो छह फीट की हो। तो इतना सेट करके आप ओके बटन पर क्लिक करें। तो जैसे ही आप ओके करेंगे आपका जो पेज है वो इस तरह से डिस्प्ले होगा। अब अगला काम आपको क्या करना होगा, टूल बॉक्स में बैकग्राउंड बनाने के लिए, बैकग्राउंड बॉर्डर बनाने के लिए टूल बॉक्स में चले आए और यहां से आप एक रिक्टेंगल टूल तैयार कर लें। एक रिक्टेंगल यहां पे आप तैयार कर लें। तो ये हमने बना लिया रिक्टेंगल। अब रिक्टेंगल में क्या करना है, हमें पिक टूल लेना है। सबसे पहला टूल पिक टूल होता है। पिक टूल लेने के बाद फिर लास्ट से दूसरा जो टूल है वो है शेप फिल। तो शेप फिल पर चले आए। यहां से हमें क्या करना है, यहां से आप दो कलर या एक कलर ले सकते हैं, या आप कोई सिंपल सा सिंग, एक ही कलर लेना चाहते हैं तो आप कोई एक कलर ले सकते हैं। मान लीजिए कि आप ये कलर लेना चाहते हैं, जितना हल्का या जितना गाढ़ा आप करना चाहते हैं, जो भी कलर आप लेना चाहते हैं, जितना हल्का या गाढ़ा करना चाहते हैं, आप उस कलर को सेलेक्ट कर लें।
अब आप ओके बटन पर क्लिक करें तो ये बैकग्राउंड बन गया। अब ये बैकग्राउंड जो हमारा तैयार हुआ है, इस बैकग्राउंड पे अब हमें टेक्स्ट लिखना है तो आप टेक्स्ट टूल ले लीजिए और ऐसे क्लिक कर दीजिए। टेक्स्ट टूल लेके ऐसे सिर्फ क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका इंसर्शन पॉइंट चलने लगता है। इसकी साइज को आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अगर यहाँ से आप एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप परेशान ना हो। अब यहाँ पे आप मैटर लिखें। जैसे हम मान लीजिए एक poster तैयार करने वाले हैं, तो पहले हमने जैसे ही थोड़ा सा लिखा और माउस को हमने मूव किया तो यहाँ पे एक बटन बन जाती है। उस बटन पे जब आप माउस पॉइंटर लेके जाएंगे तो माउस पॉइंटर का एरो चेंज हो जाएगा। अब क्या करना है, माउस क्लिक करके ड्रैग करना है, ड्रैग करना है और अपना पूरा कंटेंट टाइप करना है। ये हमने पूरा कंटेंट टाइप कर लिया। अब हम लेते हैं पिक टूल और अब हम इसकी साइज को अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर लेते हैं, जितना बड़ा हम चाहते हैं। अब उसके बाद अगला काम हमें क्या करना है, हमने ये poster को बड़ा छोटा कर लिया। अगला काम हमें क्या करना है, इसको करना है कॉपी। कॉपी कॉपी की जो शॉर्ट की होती है वो होती है कंट्रोल सी। फिर दूसरा काम हमें करना है पेस्ट। पेस्ट की जो शॉर्ट की होती है वो होती है कंट्रोल we. तो आप देखें तो यहां पे हमने कॉपी भी कर लिया और पेस्ट भी कर दिया। आप देखें तो दो हो गया। तो अब हमें क्या करना है, इसको उठा के इसके ऊपर रख देना है और फिर इसके कलर को आप चेंज कर दीजिए। अब इस पे जैसे शैडो लगाना है तो आपको क्या करना है, पीछे वाले कलर को वहीं रहने दीजिए और आगे वाले को थोड़ा सा नीचे की तरफ खिसका लीजिए। तो अब इस पे हल्का सा ब्लैक कलर का आप देखेंगे शैडो बन गया। अगर आप कोई और दूसरा भी कलर का शैडो चाहते हैं, आप चाहते हैं येलो भी शैडो बन जाए, तो एक और कॉपी और पेस्ट कर लें, कंट्रोल सी और कंट्रोल we, और उसका कलर आप अपने हिसाब से फिर से चेंज कर दें। अब यहां पर भी आप थोड़ा सा नीचे कर लें तो अब आप देखेंगे तो आपका टेक्स्ट तीन कलर में डिस्प्ले होने लगा। अब अगर आप ये तीनों को आप ग्रुप कर लेते हैं तो अब ये तीनों को हमने सेलेक्ट कर लिया, तो हमने क्या किया, तीनों को सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद फिर अगला काम हमने क्या किया, जैसे ये हमने तीनों को ड्रैग करके सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करके अरेंज, अरेंज मीनू में जाके ग्रुप कर दिया। अब जैसे ही हम ग्रुप करते हैं ये तीनों एक हो जाते हैं। अब हम अपने पेज को यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं। अब हम इस पे क्लिक करके इनको थोड़ा सा ऊपर लेके चलते हैं। फिर अब जैसे हमें हिंदी में यही मैटर लिखना है तो यहां से आप क्लिक कर लीजिए और यहां से आप फॉन्ट चेंज कर लीजिए। जो भी आप फॉन्ट में लिखना चाहते हैं वो फॉन्ट चेंज कर लीजिए। अब इसकी साइज को आप बड़ा करें अब जैसे ही आपने स्पेस की को दबाया तो ऐसे बन गया। तो ऐसी परिस्थिति में आपको कंट्रोल जेड करके पीछे आ जाना है। फिर उसके बाद आपको पूरा मैटर टाइप करना है। ये इसके बाहर भी चला जाए तो कोई समस्या नहीं है। अब इसको आपको क्या करना है, इसको आप पिक टूल से छोटा कर लें। पिक टूल से आप इसको छोटा कर लें, अपने हिसाब से आप जितना इसको बड़ा छोटा करना चाहते हैं आप उतना बड़ा छोटा कर लें। इसको फिर आप एडजस्ट करके ऊपर जहां चाहें वहां पे रख सकते हैं। फिर आप इसको कॉपी करें और फिर आप इसको पेस्ट कर दें। अब जैसे ही आप इसको कॉपी और पेस्ट करते हैं तो ये दो हो जाता है। जैसा हमने उस पे किया था ठीक वैसे ही हम इस पे भी अप्लाई करते हैं ताकि ये थोड़ा लुक डिफरेंट हो जाए। अब हमें क्या करना है, सेम मैटर यहां भी अगर वैसे करना है तो हमें एक और कॉपी करना है। पहले इसका कलर हम येलो कर दें, फिर कॉपी करें और फिर से पेस्ट कर दें। अब पेस्ट करेंगे तो दो हो गया, एक येलो और बन गया। तो अब हमें क्या करना है, इस पे दूसरा कलर ले लेना है। तो आप देखें आपका मैटर फिर से वैसे ही दिखने लगा, तो ये एडजस्ट हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पे जैसे आपको लिखना है कोर्सेज। अब आप अगर डिजाइन में लिखना चाहते हैं फिर से एक रिक्टेंगल लें और रिक्टेंगल लेके आप यहाँ पे रिक्टेंगल तैयार कर लें और फिर उसके बाद आप इसको मॉडिफाई कर लें। अगर आप इसको दोनों साइड से, एक साइड से मोड़ना चाहते हैं तो आप एक साइड से भी मोड़ सकते हैं इस तरह से। अब इसके बीच में कोई कलर फिल करना चाहते हैं तो आप वो कलर भी फिल कर सकते हैं। आउटलाइन के कलर को हटाने के लिए आपको राइट क्लिक करना है लेफ्ट के लिए और लेफ्ट पर करने पे फिल हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके जो कोर्सेज हैं, जैसे मान लीजिए आपके जो कोर्स हैं वो आपने लिख दिए यहाँ पे, तो इसको आपने बड़ा करके लिख लिया, फिर आपने इसको एडजस्ट कर लिया। बाकी डिजाइन तो आप कर ही लेंगे, अभी हमने बता दिया। फिर आप सेम और बनाना चाहते हैं तो आप शिफ्ट के साथ दोनों सेलेक्ट करके कॉपी करके पेस्ट कर लीजिए और एक उठा के ला के आप जहां रखना चाहें वहां रख दीजिए। फिर उसके बाद यहां पे आप उसका नाम बदल दें। नाम चेंज करने के बाद फिर आप पिक्चर लगाना चाहते हैं तो पिक्चर लगाने के लिए आप अपना ब्राउजर ओपन कर लें। जो भी ब्राउजर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल है उस ब्राउजर को ओपन करें और गूगल से आप सर्च कर लें। आप जब यहाँ पे सर्च करके पिक्चर ला लेंगे, चलिए पिक्चर आने से पहले तब तक हम लोग और यहाँ पे काम करते हैं। तो अब हम, अब हमें क्या करना है, तो अब हमें यहाँ क्या करना है, अब हमें यहाँ अपना ब्राउजर ओपन करना है। जैसे हमने ब्राउजर ओपन कर लिया, अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कंप्यूटर क्लास पिक्चर या फोटो, कुछ भी आप लिख सकते हैं और आप इसको एचडी क्वालिटी में डाउनलोड भी कर सकते हैं। जब आप कंप्यूटर क्लास पिक्चर लिखेंगे तो यहाँ पे कंप्यूटर क्लास की जो पिक्चर्स होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी। ये इस तरह से बहुत सारी पिक्चर्स हैं। अब आप जो पिक्चर लाना चाहते हैं आप उस पर क्लिक कर दें और उस पिक्चर को आप सेव कर लें। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये आपकी जो पिक्चर है, इस पिक्चर को हम लेके चलते हैं आपके Corel Draw के पेज में। तो ये कैसे चलेगा, इसके लिए आपको इमेज पे क्लिक करना है। अब आपकी जो इमेज है वो इमेज आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगी। इमेज पे आपको राइट क्लिक करना है। इमेज पर जब आप राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सेव एज इमेज लिख के आता है। चाहे आप उस पर क्लिक कर लें या इमेज को कॉपी कर लें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और ध्यान दें यहाँ पे जेपीईजी जरूर सेव होना चाहिए। अब हम पिक्चर को जहां सेव करना चाहते हैं, जैसे डेस्कटॉप पे करना चाहते हैं तो हम डेस्कटॉप को ले लेते हैं, यहाँ पे डेस्कटॉप को ले लेते हैं। अब हम पिक्चर का नाम देके सेव कर देते हैं। अब हम अगेन बैक आ जाते हैं Corel Draw पे और जो पिक्चर हमने डाउनलोड की उस पिक्चर को हम यहाँ से लाने के लिए फाइल मेनू में चलेंगे। फाइल मेनू में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा इंपोर्ट। इंपोर्ट पर जैसे ही आप जाते हैं तो आपके सामने इसका एक विंडो खुल जाएगा जो इंपोर्ट का विंडो होगा। तो इंपोर्ट का विंडो आपके सामने फाइल पे, फाइल पे जाना है और फाइल मेनू में आपको इंपोर्ट ऑप्शन मिल जाएगा। इंपोर्ट ऑप्शन पर माउस क्लिक करेंगे तो इंपोर्ट का विंडो आपके सामने इस तरह से खुल जाएगा। अब आपने जो फाइल सेव कर रखी थी वो किस लोकेशन पर थी, तो जिस लोकेशन पर थी उस लोकेशन को आप यहां से सिलेक्ट कर लें। जैसे एग्जांपल के लिए आपका जो लोकेशन था वो डेस्कटॉप था, तो चलिए आइए हम डेस्कटॉप देखते हैं। ये है डेस्कटॉप और जो हमने पिक्चर सेव की थी उस पिक्चर का नाम था आर, तो ये है आर पिक्चर। अब इस पिक्चर पे क्लिक कर लें और क्लिक करने के बाद इंपोर्ट ऑप्शन पर माउस क्लिक कर दें। तो जैसे इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे माउस पॉइंटर का आकार चेंज हो जाएगा। अब यहां पे आपको क्या करना है, उस पिक्चर को लाके रख देना है ऐसे। फिर उसके बाद अगर आप और कोई भी पिक्चर लगाना चाहते हैं या और कोई भी डिजाइन तैयार करना चाहते हैं तो उसको भी कर सकते हैं। तो जैसे अब हमने क्या किया, हमने इसी को फिर से कॉपी किया और कॉपी करके पेस्ट कर लिया और हम लेके चले आए यहाँ और इसको थोड़ा सा हमने छोटा कर लिया। यहाँ पे हम और भी डिजाइन बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं जैसे जो भी कोर्सेज आपके चलते हैं वो कोर्सेज भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फिर इसको और छोटा या जैसा आप एडजस्ट करना चाहें वैसा आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद एक और कॉपी कर लें, कंट्रोल सी, कंट्रोल सी से कॉपी होता है और कंट्रोल we से पेस्ट होता है। तो कॉपी पेस्ट करके एक और नीचे ला लेते हैं। अब यहाँ पे आप अगर और कोई कोर्स लिखना चाहते हैं तो आप उस कोर्स का नाम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, पुराने वाले को डिलीट करके वो कोर्स यहाँ पे टाइप कर दिया। अब आप एड्रेस लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जहाँ पे आप एड्रेस लिखना चाहते हैं वहाँ पे आ जाएं। एड्रेस थोड़ा सा इसको बड़ा कर ले, देख लें कि ये सही लिख रहा है या नहीं। फिर उसके बाद यहाँ पे आप लिख दें अपना एड्रेस। ये एड्रेस लिखने के बाद फिर आप इसको एडजस्ट कर लें अपने अकॉर्डिंग जहां पे आप रखना चाहते हैं। फिर जैसे हम लोग डायरेक्टर का नाम लिखते हैं तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं डायरेक्टर, तो आप इसको अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं, इसको जहां चाहें वहां पे आप रख सकते हैं। फिर उसके बाद डायरेक्टर का नाम लिखना चाहते हैं तो मान लीजिए मैं अपना ही नाम दे देता हूं यहाँ पे। फिर आप अपना कॉन्टेक्ट नंबर एक्सेट्रा जो भी चीज़ें आप ऐड करना चाहें फिर आप वो ऐड कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। अब आप बहुत ही आसानी से एक बहुत ही आसानी से आप तैयार कर सकते हैं कोई भी, जैसे यहाँ पे स्पेलिंग का मिस्टेक है तो वो भी आप सही कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा बनके तैयार हो गया एक आपका जो है poster बैनर। अब इसे आप सेव करके रखना चाहते हैं और जेपीजी फॉर्मेट में लेना चाहते हैं तो फाइल मेनू में चले जाएं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट ऑप्शन पर आप जैसे ही जाते हैं आपके सामने इस तरह से एक विंडो खुल जाता है। यहाँ पे आप फाइल के लिए नाम दे दें, फाइल के लिए नाम दे दें और फिर उसके बाद यहाँ से आके नीचे सेव एज टाइप में इसमें आप इसको जेपीजी बनाना चाहते हैं तो आपको जेपीजी बिटमैप को चुनना होगा। अब आप सेव बटन, एक्सपोर्ट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्सपोर्ट पे करते हैं तो आपके सामने कन्वर्ट टू बिटमैप का बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे आपको ओके कर देना है। फिर आपके सामने कंफर्मेशन मैसेज और आएगा। अभी थोड़ा सा वेट करें, ये जेपीजी में कन्वर्ट होना चालू हो गया है।
थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और ये बहुत जल्द जेपीजी में बन के तैयार हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर किया करें। अब ओके करते हैं और आपका जो डॉक्यूमेंट है वो जेपीजी में बन के तैयार हो चुका है। मैं आपको आपका डॉक्यूमेंट दिखाना चाहूँगा जो जेपीजी में बन गया है। तो ये है दोस्तों वो डॉक्यूमेंट जो वो इमेज, वो poster जो अभी आपने तैयार किया है। और इस इमेज को आप बहुत ही आसानी के साथ प्रिंट निकाल सकते हैं या जो चाहें। और थोड़ा सा ओपन हो रहा है, बड़ी इमेज है तो ओपन होने में कभी-कभी टाइम ले लेता है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल पाए और उनको भी इन तरीके इस तरीके की जानकारी मिल पाया करे। और एक मिनट का और थोड़ा सा वेट करेंगे, अभी वो इमेज ओपन होने में थोड़ा टाइम ले रहा है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये ये इस तरह से आपका इमेज बनके तैयार हो गया है poster. इसका आप प्रिंट निकाल सकते हैं और बहुत ही आसानी से इसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, फेसबुक पे डाल सकते हैं या अलग-अलग जगह पे आप पोस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें। अगर वीडियो में कहीं आपको कोई प्रॉब्लम समझ में आ रही हो, लग रहा हो कि कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आई, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपकी पूरी मदद करेंगे और उस टॉपिक पर भी आपको वीडियो बना के देंगे। दोस्तों, thank you so much video को अंत तक देखने के लिए।